आप सबी को मेरा पनाम हर्बल रेमिडीजे नेचर स्टेजर में आपका स्वागत है मित्रो आज धत्की की बात करेंगे धत्की या धाय के फूल औरेंज कलर के फूल आप देख रहे हैं बहुत ही सुन्दर फूल है और आयुरवेद में युनानी में हमोपैथी में बहुत जि प्लांट है और किस प्रकार से हम इसको उस्दियगुणों के लिए उपयोग में ला सकते हैं इसकी आज हम चर्चा करेंगे मित्रो यह जो फूल आप देख रहे हैं यह जो मार्च के महिने में फूल आ गए हैं इनको आप सुखा के रख लीजिए यह रक्त प्रदर या स्व करते हैंAs कि प्रदर की समझ्छा को आसानी से दूर करते हैं इस पौधे की छाल आप देख रहे हैं इस चाल का डिखूक्शन बनाकर अगर आप से वन करते हैं करते हैं diferente ना का करती है यह ब्लड मार्ण को हो कि रोकने वाला को फूल होता है और यह हीमस्टएट का करती है कि होता है। बलड के बहाव को रोकने वाला वॅन डि Representatives मित्रम होते हैं किलिए के फूल को हम अच्छे से हो इसके लिए आसव और स्वार अरिस्ट के ले डाला जाता है इससे क्या होता है की जो आसया अरिस्ट बनते हैं मेन में complete प्रिट फर्मेंटेशन होता है और उच्छ गुनमत ताके आसव और अधिस्ट बनाया जाते हैं जलन की समझ सा हो जाती है जलने के बाद फफुला बन जाता है उस फफुले को सही करने के लिए 100 मिलीलीटर तिल के तेल को सिद्ध कर लीजिए सिद्ध करने के लिए आप क्या क दाता है उस टेल को आप बरनिंग कहीं हो गई हो तो महां पर अपलाई किजिए बहुत अच्छा मैं उसको आसानी से कही इस प्लांट की कफ्वल्प्रोपर्टी होती हैं कफ्व पित्तवसामथ प्रोपर्टी होने के कारण जो कफ और पित्तव समद्थी डिसस पत्र और इसके फूल का काड़ा बनाकर आप सेवन कर सकते हैं, पित्त के समन के साथ साथ यह कफ को भी दूर करता है और बुखार को टीक कर देता है, कई बार पित्त के कारण मुह में कड़वाट रहती है और सर में बहुत तेज दर्द रहता है, उसके निवारन के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप सुध तिल का तेल मुह में भर लीजिए और इसके पत्र का रस अपने सर में लगाईए, तो आप देखेंगे कि पित जो है आपके मुह में आ जाता है और जो तिल का तेल है वो पीला पड़ जाता है, पंदरा मिंट बाद आप इसको कुला कर दीजिए सारा सरीर का जो पित आसानी से दूर हो जाता है, पूरे प्लांट का पंचांग काडियो प्रोटेक्टिव और हिपेटो प्रोटेक्टिव होता है तो आप इसका छाल का फूल का और पत्र का तीनों का डिकोक्षिन बनाकर सेवन करते हैं, तो हिर्दे को बल देने वाला और लीवर को डिटॉक्सिफाइgiving करके लीवर टॉक्सिंस को निकालने वाला अच्छा ये ्प्लांट है, आप इसको अपयोग में ला सकते हैं, इसके अलावा अगर पेट में कीडे हो तो आप इसके डिकोक्षन का, आप इसके काड़े का सेवन भी कर सकते हैं, एंटी अल्सर एक्टिविटी भी इस प्लांट की होती है इस प्लांट का उप्योग आप इम्मीनो मॉडुलेटर के रूप में भी कर सकते हैं कई बार इम्मीनोटी के कंप्रोमाईज होने के कारण या एक्सेस मेडिकेशन लेने के कारण या बहुत सारी न्यूट्रसूटिकल्स की ओवर्डोज के कारण एडवर्स इफेक्ट सरीर में हो जाते हैं तो उनको रेमिडियेशन के लिए वंडर्फूल इम्मीनो मॉडुलेटर ये प्लांट है आप इसके पंचांग का डिकॉक्शन बनाकर से बना कर सकते हैं इस प्लांट के फूल फाल पत्र और मूल सभी औस दियगुनों के लिए उ प्लामेटर के यह आसानी से हो जाता है। इस भार बुखार बार बार बुखार होने के दूर करता है। पोस्ट डिलीवरी माताओं को बार-बार बुखार होने की समस्षा होती है जर्नली ये शरीर कीमिनूटी के वीक होने के कारण होता है तो उसके निराकरण के लिए भी आप फूल का भी सेवन कर सकते हैं और चाल का डिकोक्षन का भी सेवन कर सकते हैं बहुत अच्छा कार्य कर होता है मित्रों ये जो प्लांट है ये कंसीविंग को करने में भी साहिक होता है जिन माताओं बहनों में गर्ब धारन की छमता नहीं होती है या होर्मोन इंबैलेंस होते हैं उनको बैलेंस करने के लिए आप इन फूलों को सुखा के रख लीजिए और इनका चून बना देखेंगे कि फर्टिलिटी को बढ़ाकर होर्मोन को रेगुलेट करके ये गर्व धारन में विशेश साहिक होता है साथ ही साथ सरीर को पोशन देने का भी प्लांट कारे करता है लुम्बैगों की समस्य हो जाती है जिसको कटी सूल कहते हैं उसको दूर करता है या सरीर के विभिन्न वागों में वात के कारण जो पेन हो जाता है एंबीग्वस पेन हो जाता है उसको भी ये प्लांट दूर करता है इसके फूल इस मौसम में मार्च के महिने में आये हुए हैं आप इसको सुखा के रख लीजिए और अच्छा ये कारे करता है वंस के लिए वारिल के लिए इम्मिनुटी कंप्रोमाइज हो गई हो उससे संबंदित अगर फीवर है तो उसको दूर करने के लिए या बलड का फ्लो कहीं हो रहा है उसको चेक करने के लिए हॉन्मोन को रेगुलेट करने के लिए प्रदर की समश्या को दूर करने के लिए इस प्लांट का उप चिंरनंगों के आप मसाज कर सकते हैं मालिस कर सकते हैं आर्थारेटिस में विश्यस लाब करता है Skin Care के लिए भी आप उसके फूलों को लगा सकते हैंशुके फूलों को पास्ट बना कर along हो Systems या पिम्पल्स हो गए हो उनके निराकरण के लिए भी आप इसको लगा सकते हैं इसके अगर ज्यादा लगें तो आप इसमें थोड़ा से अनारियल पेल भी मिला सकते हैं फिर सूबनेस को बढ़ा कर स्किन के मुहासों को ये दूर करता है जानकारी को सेयर करें और चैनल को संदक्षित कर सकें और लोगों के स्वास्ते के संदक्षित में भूनी का निभा सकें आप सभी का दन्यवाद प्रणाम नमस्कार